दोस्तों आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है और आप देख रहें Answer Everything दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पहले मोबाइल कमपणियां मोबाइल के साथ एरफोन देती थी आज कल सभी कमपणियों ने इयरफोन देना बंद क्यों कर दिया तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तों आपको पता होगा कि पहले कमपणियां अपने हर फोन के साथ एरफोन देती थी लेकिन अब सभी कमपनियों ने देना बंद कर दिया है इसके पीछे कई कारड़ हो सकते है कारड़ यह हो सकता है कि इयरफोन ना देना कमपनी की एक बहुत बड़ी चाल हो सकती है क्योंकि कमपनियां खुद अलग-अलग तरीके के इयरफोन मार्केट में उतार रही है और अपने इयरफोन को जो है कम दामों में बेज रही है अपने इयरफोन को कम दामों में जितना उनका बनता है उतने उल्दामों में बेज रही है इस परकार कमपनी को बेजने से मुनाफ़ा भी हो जाता है अब आप ही सोचिए अब अगर हर कमपनी का इयरफोन मार्केट में लांच है तो अगर वह कमपनी स्मार्ट फोन के साथ साथ इयरफोन भी दे देते हैं तो उनके द्वारा लांच किया गया इयरफोन कौन खरीदेगा तो इसलिए कंपनियां अपने स्मार्टपून के साथ ऐरफ़न देना बंद करती है 예 भी हो सकता है कि मॉबायल फून की किमत को कम करने के लिए कंपनियां और फून नहीं देती क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा कि इस समय मुबायल की कर आदे को मुबाई स्माटफोन की किमत का इरिट को किम कर ने के लिए कंपनी एर्फोन नहीं सुचतिं है की मोबाई की मगाई घृक्क लिएक और ull melhor गहीफ को और उडर नहीं करने के हुद्ट आपich से दो हुजार रूपय तक होती है। इस तरह करड़ यह भी हो सकता है कि कंपणिये वुलुटूथ लेस्ट वायरलेस इयरफोन को बढ़ावा देना चाहती हूँ क्योंकि इसी वज़स्ते ज्यादा तर मोबाइल कंपणिये जो हैं अपने स्मार्टपोन में 3.5 mm jack को गायब करती जा रहे हैं यह भी करड़ हो सकता है कि ब्लुटूथ लेस्ट वायरलेस इयरफोन को बढ़ावा देना चाहती है तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को स्प्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में इस वीडियो को सेर कीजिए धन्यवाद